Hi friends, welcome to my channel Anju creation. आज मैं आप सबके लिए देखिए ये टू colur knitting pattern लेके आई हूँ और आज मैं जो आपको निटिंग पैटर्न बनाना बताऊंगी ये बहुत ही इजी है और बहुत ही ज़्यादा बनने के बाद ब्यूटीफुल लगता है। तो फ्रेंड्स चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। इस पैटर्न को बनाने के लिए देखिए मैंने यहाँ पे सिक्स के मल्टीपल में फंदे लिए हैं, प्लस फाइव ऐड किया है, तो टोटल यहाँ पे मैंने सेवनटीन फंदे लिए हैं। ट्वेल्व फंदे सिक्स के मल्टीपल में और फाइव फंदे उसमें प्लस किए हैं। ये आपको मैं सैंपल दिखा रही हूँ, इसलिए मैंने थोड़ा सा ही फंदे लिए हैं। तो देखिए ये मैंने बॉर्डर बनाया है, आप इसे स्वेटर में यहीं से स्टार्ट करें जहाँ से अब मैं आपको दिखाऊंगी। तो देखिए ये हमारी पहली सिलाई है। जिस कलर से आप बॉर्डर बनाएं उसी कलर से अभी यहाँ पे स्टार्ट करें। तो पहली सिलाई देखिए हमें पूरा सीधा बुनना है। ये राइट साइड है हमारा, तो राइट साइड में इसे हमें देखिए सीधा सीधा बुनना है। ये ऐसे। अब ये देखिए रॉन्ग साइड में आ गए हम। रॉन्ग साइड में इसे देखिए हमें उल्टा बुनना है। तो पहला फंदा हम स्लिप करेंगे, उसके बाद ये सारे फंदे हम उल्टा बुन लें। अब फिर से देखिए ये हम राइट साइड में आ गए, तीसरी सिलाई। इसे देखिए हमें पूरा सीधा बुनना है और जब हम रॉन्ग साइड में आएंगे तो उधर से हमें उल्टा बुनना है, यानी तीसरी और चौथी सिलाई बनाकर कंप्लीट कर लें। ये देखिए ये चार सिलाइयाँ बना ली है, सीधे साइड से सीधे सीधे की और उल्टे साइड से उल्टे उल्टे की। तो अब देखिए यहाँ पे हम दूसरा कलर लगाएंगे। उससे पहले ये पहला फंदा स्लिप करेंगे हम, उसके बाद देखिए चार फंदे हम बीच में सीधे बुनेंगे। यानी टोटल पांच फंदे हो गए किनारे। अब देखिए यहीं पे हम दूसरा कलर लगाएंगे। तो देखिए आप इसे इसी ऊन में ऐसे नॉट लगा दे।
अब उसके बाद देखिए क्या करना है, यहाँ पे हमें लीफ बनाना है। तो लीफ हम कैसे बनाएँगे, ये इसमें हमें नहीं बुनना है। इसके नीचे देखिए वन टू थ्री फोर और ये फाइव फाइव होल्स दिख रहे होंगे। तो ये फाइव वाले होल में से हमें ये रेड कलर से बुनना है ऐसे। ये देखिए एक बार हो गया। अब ये उसके बाद ये फोर वाले रो होल में से फिर से एक बार बुनेंगे, फिर ये थर्ड होल में से बारी बारी से देखिए हमें सभी होल में से डालकर ऐसे बनाना है। फिर सेकंड में से और ये फिर लास्ट बचा। और अब देखिए जिस फंदे में से हमने ये बनाया है उस फंदे को भी हमें सीधा बुन लेना है। अब इसके बाद देखिए हम क्या करेंगे, इसे ऐसे उठाया और ऐसे आगे की तरफ पलट दिया। जिस ऑर्डर में देखिए हमने इसे बनाया था उसी ऑर्डर में देखिए इसे हम ऐसे आगे की तरफ पलटते जाएंगे। अब ये वाला, फिर ये तीन हो गए, ये चार और ये पांच। अब लास्ट का ये एक ऐसे ही रहने देंगे। उसके बाद देखिए हमें वाइट कलर से यहाँ पे पांच फंदे बुनने हैं। दो लीव्स के बीच में हमें पांच फंदों का गैप देना है। वन टू थ्री फोर और ये फाइव। फिर देखिए वापस से हमें यही लीफ यहाँ भी बनाना है, तो वही करना है। देखिए यहाँ से हमें ये पांचवें होल में से इसे बनाना है, ये ऐसे, फिर चौथे में से, फिर तीसरे में से, फिर दूसरे और ये फिर लास्ट वाले में से। अब ये वाला जो फंदा है इसे भी हम इस तरह से बुन लें। तो यहाँ पे देखिए छह लाइंस हो गई हैं। अब एक एक करके पलटते जाएं हम आगे की तरफ। वन टू थ्री फोर और ये फाइव। लास्ट वाला फंदा ऐसे ही रहेगा हमारा। अब इसे देखिए वाइट कलर से लास्ट के फाइव फंदे जो हैं ये हम सीधा बुन लें।
ये ऐसे। देखिए, यहाँ पे हमारी दो लीव्स बन गई हैं और ये कितनी सुंदर लग रही हैं। अब देखिए, हम रॉन्ग साइड पे आ गए। अब इधर से देखिए, इसे हमें पूरा उल्टा बुनना है। तो ये रेड वाला जो फंदा है, इसे भी हम उल्टा बुनेंगे। तो पहला फंदा स्लिप करके हम सारे फंदे उल्टा बुन लें। इस ऊन को भी आप इसके साथ ऐसे कर दें ताकि ये इस साइड आ जाए। ये सिलाई भी देखिए कंप्लीट हो गई। अभी फिर से हम राइट साइड में आ गए। अब देखिए, जैसे हमने यहाँ पे पहली सिलाई बनाई थी सीधा सीधे की, वैसे ही हमें यहाँ बनानी है। नीचे की जो ये चार सिलाइयाँ थी, यही चीज़ हमें वापस से रिपीट करना है। उन्हीं चार सिलाइयों में ही हम लीव्स बनाते हैं। तो ये चार सिलाइयाँ आप बना लें, राइट साइड से सीधे की और रॉन्ग साइड से उल्टे की। ये देखिए, ये चार सिलाइयाँ मैंने बुन ली है ऊपर। अब फिर से देखिए, हमें यही लीव्स बनाना है। तो इस बार ये लीफ यहाँ नहीं बनेगा, एक यहाँ और एक लीफ इन दोनों के बीच में। तो देखिए कैसे करना है हमें। पहला फंदा स्लिप करके एक फंदा हम सीधा बुनेंगे। तो इस बार देखिए यहाँ पे दो फंदे के बाद ही एक लीफ बनेगा। तो सेम देखिए हमें वही चीज़ करना है। इस वाले फंदे से हम फाइव होल नीचे काउंट करेंगे। वन, टू, थ्री, फोर और ये फाइव। अब यहाँ से देखिए हम ऐसे इसे निकालेंगे। ये वन हो गया। अब इसके जस्ट ऊपर वाले होल में से दूसरा, फिर उसके ऊपर से ये तीसरा, ये चौथा और ये पांचवा। अब ये वाला जो फंदा है इसे भी हम रेड कलर से बुन दें। अब देखिए हमें क्या करना है, इसे वापस से पलट देना है ऐसे। वन, टू, थ्री, फोर, फाइव, ये ऐसे। अब देखिए फिर से इधर बीच में हम फाइव फंदों का गैप देंगे।
फाइव फंदों का गैप देने के बाद देखिए हमें वापस से यहाँ पे लीफ बनाना है। तो वैसे ही काउंट करेंगे वन, टू, थ्री, फोर और ये फाइव। यहाँ से हम ऐसे ये लीफ बना लें। तो ऐसे ही एक लीफ यहाँ और एक फन और एक लीफ ये पांच फंदे छोड़कर बनेगा। तो उसके बाद देखिए लास्ट में हमारे दो फंदे ही बचेंगे। ये आप ऐसे बना लें। तो ये देखिए ये इधर पे तीन लीव्स बन गई है। लास्ट में देखिए हमारे दो फंदे ही बचे हैं। अब देखिए रॉन्ग साइड में इसे हमें पूरा उल्टा बुनना है। इसके बाद जब हम फिर से राइट साइड में आएंगे तो फिर से चार सलाइयाँ हमें नीचे की जैसे बुनी थी वैसे ही ऊपर भी बुननी है और फिर यहाँ से यहाँ तक का पैटर्न पूरा रिपीट करना है। तो ये आप ऐसे ही बनाते हुए किसी भी वुलन प्रोजेक्ट में इसे यूज़ कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, कैसा लगा आपको मेरा ये वीडियो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। Thanks for watching.